Lok Sabha चुनाव से पहले देश में नेताओं के दल बदल का सिलसिला जारी है। कांग्रेस जहां अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही है, तो वहीं बीजेपी सबसे मजबूत स्थिति में नजर आ रही है। यही वजह है कि कांग्रेस नेताओं के बीजेपी में शामिल होने की बाढ़ सी आ गई है। नेताओं के पार्टी छोड़ने के बीच पूर्व केंद्रीय मंत्री और सांसद Ramshankar Katheria ने सपा नेता Shivpal Yadav को खुला ऑफर दिया है। Ramshankar Katheria ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा, शिवपाल सिंह यादव अगर भाजपा में आते हैं तो उनका न केवल दिल से स्वागत किया जाएगा बल्कि जोरदार सम्मान भी किया जाएगा। Shivpal Yadav को रामशंकर ने जहां बीजेपी में आने का ऑफर दिया, तो वहीं Akhilesh Yadav पर जमकर निशाना भी साधा। उन्होंने कहा, सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव ने बड़ी मेहनत और त्याग से Samajwadi Party को खड़ा किया था, उसे उनके बेटे Akhilesh Yadav ने पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। इसलिए एक एक करके यादव नेता अब उनका साथ छोड़ रहे हैं। अखिलेश के अंदर नेतृत्व की कोई क्षमता नहीं है। यादव समुदाय में इस बात को लेकर भी आक्रोश है कि सपा की ओर से इस बार परिवार के लोगों को सबसे ज्यादा टिकट बांटे गए हैं, इसलिए लोगों में असंतोष है। उन्होंने कहा कि शिवपाल सिंह यादव व Akhilesh Yadav एक जरूर हो गए हैं, लेकिन वे दिल से एक नहीं हुए हैं। वहीं बदायूं सीट से बेटे आदित्य यादव को शिवपाल की ओर से प्रत्याशी बनाए जाने को लेकर कहा कि वे बदायूं सीट बुरी तरह से हार रहे थे, इसलिए उन्होंने अपनी इज्जत बचाने के लिए आदित्य यादव को चुनावी मैदान में उतारा है। और वहीं आदित्य यादव को बदायूं से चुनाव लड़ाने पर Shivpal Yadav ने क्या कुछ कहा, वो सुनिए।
इस तरह से बदायूं में आप कैंपेन कर रहे थे, कल अचानक सूचना मिली कि कार्यकर्ताओं ने आदित्य के लिए मोहर लगाई है। क्यों ऐसा हुआ कि आप चुनाव लड़ रहे थे और आदित्य पे भरोसा जता रहे हैं कार्यकर्ता?
अरे तुम लोग पढ़े लिखे लोग, वहाँ जनता ने जहाँ जहाँ गए हैं, मीटिंग करी है, सम्मेलन करे हैं, तो जनता ने मांग करी है कि एवा चाहिए है,
जी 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 ठीक है।
तो मांग करी है।
तो अब टिकट की क्या संभावना है, कब तक मिल जाएगी, कैसे फिर आप देखते हैं कि आदित्य को टिकट मिलती तो कितनी जीत, कितने मतों से
अच्छा ये बताओ, अभी जो Samajwadi Party की सूची जारी हुई है उसमें किसका नाम है, किसका नाम है?
आपका है? बदायूं से तो आपका है।
हाँ, तो फिर तो देखिए, मांग करी है, मांग तो कोई कर सकता है,
जी।
तो सूची तो राष्ट्रीय नेतृत्व ही जारी करेगा, सो जारी करी है, उसमें हमारा नाम है। और ये देखिए, कुछ रणनीति के हिस्से होते हैं, अब वो रणनीति तो आपको तो नहीं बता दी जाएगी।
शिवपाल और अखिलेश के अलावा रामशंकर ने सपा के प्रमुख राष्ट्रीय महासचिव प्रोफेसर रामगोपाल यादव को लेकर कहा कि वह अपने बेटे अक्षय यादव को जिताने में जुटे हुए हैं, जबकि फिरोजाबाद सीट भाजपा रिकॉर्ड मतों से जीतेगी।